ठीक है? व्लोग्स कर सकती हूँ, कुछ भी नहीं है, कोई टेलेट मी है, मेरी तरह व्लोग कर लो अब सब कुछ है आपके पस, पर आपके पस एक चीज की लाग है मैं वीडियो किस पर बनाऊँ? एक वैशन निकलता है हमारे सब के दिमाग से जबी भी कोई आपको सेजेशन देता है ना, तब आप एक चीज सोचते हो यार, यूट्यूब पे ना, अल्रड़ी लोग इतना करके बैठे हैं, कि अब हमें कौन देखेगा Hey guys, welcome and welcome back to my YouTube channel I hope आप सभी अपने घर में अच्छे होंगे, खुश होंगे और अपने ममी पापा को खुशी-खुशी रख रहे होंगे तो आप लोगों को लग रहा होगा कि यशू दिदी आज एक और वीडियो लेके आए तो वीडियो में बहुत हैसी मजाग करेगी, है ना, बट नहीं आज की वीडियो में मैं बिल्कुल भी मस्ती मजाग नहीं करूँगी, क्योंकि ये वीडियो मैं उस माइंसेट से नहीं बना रही हूँ ये वीडियो का रीजन ये है, मुझे काफी सारी लड़कियों के कॉमेंस आते हैं प्लस उनके डीम साते हैं, कि दीदे आपनी यूट्यूब कैसे स्टार्ट किया, मुझे भी यूट्यूब स्टार्ट करना है और मैं भी अपनी ममी बापा को सपोर्ट करना चाहती हूँ, अभी मैं ट्वैल्ट करके निकली हूँ कोई मेरे पास इतनी जादो क्वालिफिकेशन ही है कि मैं नहीं जॉब कर पाऊँ और अगर जॉब करूँगी तो साइड बास एड मैं पढ़ाई को टाई नहीं दे पाऊँगी, जो कि सच है यार कुनों बता है बार बार ना तू आ रहे हैं, काम कर तू बाहर जाके लिट जा तो आज की ये वीडियो इसी टॉपिक से रिलेटेड होने वाली है, अगर आपको जादा मजाग मस्ती करनी है तो आप मेरी और वीडियो देख लो और आप इसको स्किप कर सकते हो और छोट सकते हो बढ़ ये वीडियो मैंने अपनी चोटी चोटी प्यारी प्यारी बेहनों के लिए बनाई है, जिनको अपनी फामिली को सपोर्ट करना है और आप लोग ये भी कहोगे कि 50,000 सब्सक्राइबर्स और हमें ग्यान दे रहे हैं, यूट्यूब कैसे स्टार्ट करें नहीं आप लोग मुझे अगर देखते हो, मुझे फॉलो करते हो, मेरी चीज़ों पर रियाक करते हो और मुझे डियम करते हो, तो मुझे लगता है कि जैसे मेरी चोटी बहने उसको प्रॉब्लम्स होती है, दिदी मुझे ये समझ नहीं आ रहा, मुझे ये नहीं पता ही कैसे करना मैं उसको help करके जितना खुश होती हूं अगर मैं आप लोगों कोई ज़रा सी भी help कर पाऊं सच में मुझे बहुत जादा खुशी होगी तो फटा-फट से इस वीडियो को start करके मैं step by step सब कुछ बताऊंगी तो सबसे पहली चीज जो लोगों को लगता होगा या जो थोड़ी सी मतलब अपने 30s में होगी उन लोगों को लगता होगा लडकियों हो चाहे लडके हो कि यार ये तो मतलब हमें कौन दिखेगा हम तो इतने इंट्रेस्टिंग नहीं है हर कोई किसी ना किसी स्किल्स में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ छुपा होता है किसी के अंदर चाहे आंटिया हैं वो कुकिंग में हो सिलाई करने में हो जैसे हम लोग हैं आप आप मुझे लगाओ मैंने कोई आपको ऐसी स्किल्स नहीं दिखा दी मेक अप करके नहीं दिखाया, कोई fashion का नहीं दिखाया, कुछ नहीं दिखाया, मैंने क्या दिखाया, अगर मैं मजाग करती हूँ, यही skill, आपको अच्छी लग गई, आप मेरी वीडियो देखते हो, तो हर किसी के अंदर, कुछ ना कुछ ऐसा जरूर, आप 10 साल के हो, आप 15 साल के हो, आप किसी भी एज में YouTube स्टार्ट कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो YouTube पे, और बहुत अच्छे से कर सकते हो, और उसे पैसे कमा सकते हो, अगर आप YouTube पे सर्च करोगे, that how to grow your YouTube चानल, तो जज़ादे तर आप यह देखोगे, तो पैसे तो बात की बात है, पैसे लेके पहले क्या करोगे, वो तो second step हो गया, अगर आपको नहीं समझ आरहा, अगर आपको नहीं समझ आरहा, और आपकी एज है, 30, 40, आपको समझ नहीं आरहा, गो for the cooking, अगर आपको आप जा सकते हो, कुछ भी है, आप YouTube पे डालो, और पहली चीज, सबसे जादा हमें यह चीज होती है, कि अगर हम वीडियोज बनाएंगे, तो लोग हमें judge करेंगे, कहेंगे, अगर आप skin care पे बना रहो, अभे तेरे खुद के dark circles है, अभे तेरे तो खुद के होट काले हो रखे हैं, तेरे तो खुद की शकल पे ऐसा है, तो हमें क्या बताएगी, आधि लोग कुछ बोलेंगे, आधि कुछ बोलेंगे, अगर आप वो remedy बता रहे हैं, और किसी एक को भी वो help करी है, वो तो आपका एक positive way में हो गया ना, आप सोचना बंद कर दो, लेकिन सची चीज बताओ, कोई भी चीज ऐसी मत बताना, जिससे किसी को reaction हो जाए, किसी के लिए problem create हो जाए, पहली चीज आपको यहाँ clear हो गई है, कोई age नहीं है, यूट्यूब के आप किसी विएज में कर सकते हो, दूसरी चीज, अब अगर आपको यूट्यूब स्टार्ट करना है, तो obviously, एक टाइम था जब यूट्यूब आया आया था, लोग छोटे से फोन से भी बनाते थे, तो सब उनकी वीडियो देखते थे, क्योंकि तब इतनी ज़्यादा टेकनोलेजी और इतनी ज़्यादा ड्वलेप्मेंट नहीं हुई थी यूट्यूब पे, अगर आपके पास आज के टाइम बे बहुत अच्छी क्वालिटी नहीं है आपके क्यामरे की, या अगर आप बात करे हो, बहुत बलर सा है, तो कोई आपको नहीं देखेगा, बट उसके लिए जरूरी यह नहीं है, कि आप DSLR से रखके या किसी क्यामरा को रखके ही स्टार्ट कर सकते हैं यूट्यूब, आपको बेसिक से स्टार्ट करना है, और अगर आप बेसिक से स्टार्ट करे हो, आप किसी भी फोन से, ट्रस्ट मी, आप किसी भी फोन से कर सकते हो, फोन बैटर नहीं करता, चाहे आप DSLR से करे हो, आइफोन से कर रहे हो, ओपो से कर रहे हो, वीवो से कर रहे हो, आपका content matter करता है, और आपकी quality matter करती है, content quality, ठीक है, camera quality इतनी जाता नहीं, अब मैं आपको अपना setup दिखाऊंगी, तब आपको समझ जाएगा, कि ये शस्वी किस चीज से बनाती है, और कितना अच्छा setup करती है रुको, guys बस ये है मेरा setup, और कुछ भी नहीं है मेरे गर में, यापर आस पास, ना कोई light, ना कुछ, बस ये और मेरा phone, तो यहाँ पर second point पर हमारा clear हो गया, अगर हमें video start करनी है, तो उसके लिए एक phone का camera, और दूसरा tripod, ताकि हम किसी और को परिशान न करें अपनी videos के लि ये sunlight भी दिखा देती हूँ कैसी है, इसके बिना चेहरा ऐसा लगता है, थोड़ा सा काला लगता है, बट मैं sunlight में ही प्रेफर करती हूँ शूट करना, मेरे पास दो-दो light हैं, बट वो मैंने अभी इसलिए नहीं लगा ही, ताकि मैं आपको दिखा पाऊं, बिना light के भी तब ही आपका चेहरा क्लियर आएगा, और आपकी पूरे फीचर से अच्छे से देखेंगे, अगर light यहां से भी आ रही है, यहां से भी पीछे से भी नहीं वोग करेगा, तो इसलिए ताकि वो ना देखे मेरी महां से light आती है, तो मैंने उस जुगाड के लिए यहां पे च करने है, बिना फालतु की खर्चे बिल्कुल भी नहीं करने है, आपको यह भी समझ आगे अब lighting का कैसे करने है, उसके बाद आता है sound, sound थोड़ा से important हो जाता है, देखो, अगर आपकी clarity भी थोड़ी कम है, अगर चलो, lighting में भी थोड़ा ऊपर नीचे है, बट अगर आपकी सही से जाएगी ही ने सामने वाले को, मिल कितनी भी अच्छी quality हो, कितनी भी अच्छी light आगी हो मेरे चेहरे पर, अगर आपको समझ ही नहीं आ रहा है, ऐसे-से हो रहा है, पीछे background noise बहुत जाद है, तो आपको क्या समझ आएगा, मैं क्या बूर दूँ हूँ, आप स्किप क बट वो शायद 2-5,000 रुपे का है, अगर लेना चाहो वो ले सकते हो, नहीं तो एक और अच्छा जुगाड बताती हूँ, इसलिका भी, for example, यह phone है, side में रखके, इसका recorder on कर दो, जो इसमें recording वाला होता है, और बोलते रहो, editing के time पे, इसको समें paste कर दो, और मैंने भी ऐसे word, टू बोलना, यह भी मुझे नहीं आता था कैमरे के सामने, मैं टू को भी टूई बोलती थी, टूई, और मैं अपने आपको इतना गुस्सा आता, तो मुझे मिले को लगता था, तिरसे टू नहीं बोला जारा, तिरको कुछ भी नहीं आता, यह चीज क्या है, कि आप कैमर बट कभी भी नहीं थी, बट मैं कभी भी कैमरा के सामने नहीं बोल सकती थी, मेरी वीडियोस पहले की, इतनी गंदी गई हुई है, जो पहले की थी, पिछले चानल पे, मतलब मैं ऐसे कॉंशस रहती थी, गया, ओके, हाँ, मुझे लगता था, लोग मुझे जज करेंगे, मैं कैसे बोलू, मेरी इंगलिश भी इतनी अच्छी नहीं, यह लोग सो चेंगे, यार, यह तो हिंदी में बात करें जा रही है, अरे भाईया, मैं जैसे भी बात करी हूँ, इंगलिश में करी हूँ, हिंदी में करी हूँ, समझ आ रहा है ना, सामने वालों को, और मैं इंग अच्छा यूट्यूब करती है अच्छा ये करती है अच्छा वो करती है सबसे बड़ी चीज है आप खुद को confidence दो और खुद के अंदर इतना motivation लेकर आओ मुझे पोई कुछ भी कह रहा है मुझे अपने उपर फईथ है मैं कड के दिखाऊंगी और मैं कर लोगी मुझे मालू है मेरे अभी इतनी जादा subscribers नहीं हुए है बट स्टिल मैं ये चाहती हूँ मुझे जितने भी लोग subscribe कर रहे हैं मैं मुझे उनकी help करता हूँ तो अगर मैं आपको बोलू कि कल आपको video बनानी हो और camera के आगे बहुत अच्छे से बोलें आप नहीं बोल पाओगे video बनाना स्टार्ट करो वही confidence के साथ स्टार्ट करो क्योंकि हर कोई perfect नहीं होता ये एक ऐसी चीज नहीं है जो बच्पन से करते आ रहे हो कोई भी चीज आप करते हो time के साथ सीखते हो time के साथ आप सीख जाओगे मैं भी कहूंगे मुझे अभी भी नहीं आता बोला मैं कितनी बार बोलती हूँ यह मैं क्यों लाई हूँ, यह मैं क्यों करी हूँ, मेरी लैंगवेज यह नहीं है, उसके बाद हमारी लाइटिंग, कामरा, सब कुछ हो गया, अब आती है बात, अगर वीडियो बन गई, अब बनने के बाद उसको एडिट कैसे करे, मैंने एक दीदी को सजेशन दिया था, कि अगर आपको करने है न, यूट्यूब पे आप खाने का स्टार्ट करो, दीदी ने ट्राइपॉड पे मंगाया, और वो अभी तीन दिन पहले मेरे घर पे आई थी, तो उन्होंने क्या मुझसे, कि रहना, मैंने न, वीडियो तो बना ली, बट वीडियो बहुत सारी हो गई यूट्यूब पे लोग कैसे वहाँ पे एडिटिंग कर गया तो उसके लिए अलग अलग कहीं जागे, भार्शे करवानी की ज़रूरत नहीं है, आप खुद कर सकते हो, ठीक है तो एडिटिंग के प्रॉब्लम यहाँ पे क्लियर हो चुकी है, अब आते हैं सबसे बड़ी च क्यों किस पे बनाऊं, मैं वीडियो में इसा क्या करूँ क्योंकि एक वैस्टिं निकलता है हमारे सब के दिमाग से, जभी भी कोई आपको सेजेशन देता है तब एक चीज सोचते हो, यार यूट्यूब पे लोग इतना करके बैठे हैं कि अब हमें कॉन देखेगा, यह मेर मेरे दिमाग में नहीं आया होगा आज से, पांच महीने पहले जो मैंने यूट्यूब सार्ट किया था, यह मेरे दिमाग में भी आया था, और मैं एक्स्क्यूज यही बनाती थी, यार ममी पहले वाला टाइम नहीं रह गया यूट्यूब का, मुझे नहीं करना, ठीके जाते थे, 600, 700, मोटिवेशन तो अपने आप गिरेगी ना, फिर मुझे यह लगा एक दिन, कि छोड सब कुछ पैसो के लिए मत कर, यह मन सोच कि यूट्यूब चलना ही चाहिए, बस अपने मन के लेकर, अच्छा लग रहा है, इसलिए कर रहे हूँ, और मजा नहीं लगया क कर सकते हो, recipes कर सकती हो, ठीक है, vlogs कर सकती हो, कुछ भी नहीं है, कोई talent मिया, मेरी तरह vlog कर लो, मेरा मन क्या था, मैं एजुकेशनल चैनल बनाना चाहती थी, जो मैं पढ़ाई कर रही हूँ, हाँ मैं मजाग मस्ती करती हूँ, उससे अलग भी मेरा एक साइड है, जो कि, बिल सबसे इंपॉटन चीज, जिस चीज के चकर में, आप लोग मुझे देख रहे हो, आप लोग मेरी चीजो को सुन रहे हो, क्या है, आप लोग क्या कॉमेंट करते हो, कि दीवी, और लोगों से जादा आपकी जो वीडियो है, उसमें बहुत रह होती है, कुछ भी उसमें, now I'm going to take this project, now I'm going to take this, यह नहीं होता, बिल्कुल रियल रहो, अगर आपको पॉटी ली आरही है, तो मुझे आरही है, मैं कैसे रोग उसको, तो ऐसे रहना है, ऐसे नहीं, कि I want to poop, यह नहीं करना, नॉर्मल रहना, बिल्कुल शान्थ, आप मैंने आपको सजेशन्स भी देदी है कि आप क्या कर सकते हैं, अब बात करते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट, अब आपको लगता होगा, दी दी दी, एक सिकेंड, मेरी देखो कॉलाइबरेशन का कॉल रहा है, एक सिकेंड मुझे, Yes, I'm back, तो बात क्या कर रहेते हैं, अर्निंग की, कि अब लोगों को लगता है, कि यूट्यूब सब कुछ कर लिया, अब मेरे लोगों को ना पते हैं, जब आपके चैनल पर व्यूज नहीं आ रहे होते हैं, जैसे 10 आ रहे हैं, 15 आ रहे हैं, कोई बाती है, सब के पर आते हैं, मेरे पर भी आया एंक टाइम पर, तो आपको लगता है, अब मेरे ना हजार तक व्यूज जाने लगए, तो अब मैं कितना अर्ण करूंगी, मैं अभी अपना नहीं बता रही हूँ, यहाँ पर मैं अपनी तारीफ या बढ़ाई नहीं कर रही हूँ, मैं एक ग्राउंड लेवल पर, अगर आपने स्टार्ट किया है, यूट्यूब, तो आप उस तरह से कि उसको बता रही हूँ, आपको पेली चीज़ चाहिए, पैसे कमाने के लिए आपका चैनल मॉनिटाइज हो, उसके लिए हजार सब्सक्राइबर्स, पहली चीज़ यह और दूसरी चीज़, चार हजार वोच आज, अब यह कैसे आएगी, वही अपनी कॉंटेंट कॉलिटी को अच्छा रखना, और उसके लिए रोज कुछ नया, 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 करना, 12th क्लास के बच्चो, आपकी 12th अभी हुई है, बहुत अच्छी चीज़ है, आपने अच्छा स्कोर किया, और आप यूट्यूबर बढ़ना चाहते हो, मुझे बहुत अच्छा लगेगा, मेरे अगर स अच्छा स्केल्स हमेशा आपके पास देगी, तो उसको कभी में चोड़ना, आपको बस रेगुलर रहना है, सबसे इंपर्टन चीज़, आपको रेगुलर रहना है, आपको इतने भी बिजी हो, आपको कितना भी टाइप स्केडियूल है, यूट्यूब को ये चीज समझने मेर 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 मेरक से निकाल से तो सबस्ताव एए, आज ही जाओ यहां से ये वीडियो को कह देख के हटो और अब्सक्री जाओ, अगर को स्क्रिप्टिंग करिए भीडयू OUT, कुछ लोगो ने पहले स्क्रिप्ट किया है, इसकी वजुग में इदो होग और उन्होंने सोचाओ आज इस वीडियो को देखो और इसके बद अब जाओ अची स्क्रिप्टिंग में जाने स्क्रिप्टिंग में जाने जिस भी चीज में जाने कुछ ने मिल रहा कर से व्लॉग करना स्टार्ट कर दो बस यह करना है और अगर मुझसे कोई भी हल्प चाहिए किसी भी तरह की अगर मैं आपकी प्रॉब्रम्स सॉल्फ कर पाई थो और हर वीडियो में ना मस्ति और बत्तमीजी नहीं पर सकती मैं आज बहुत जादा जरूरी था है तुम लोगों के लिए इसलिए मैंने कोशिश की कि मैं आप लोगों कोई बता पाँ और समझा पाँ तो बत्तमीजी के अगर मैं नहीं हूं एसी अगर मैंने बताया मैं तु को भी तु को भी बोलती थी मुझे नहीं आता था यह सिर्फ आप लोगों की अज़े से इलव यू और एक लड़की थी एक से कि लड़की का पहनाम सिबू और रहे मैं बूल गए मेरे इसी फोन में मुझे एक से घरी मेरे मेर नहीं नहीं लेना तो बता दो मुझे सिदा मना कर दो मैं का मुह मुझे माफ कर दो एक बारी मिसकाना देखते ह Allah कै यह किया हो एक से किया है मुझे मिल खाया उससके नामें आप यह यह स Calvin तो था क्यूं झाल झाल